आइए मित्रों, आज हम शुरू करते हैं नई कहानी बूढ़ी काकी। चलिए सुन सुन शुरू करते हैं। बूढ़ी काकी, बुढ़ापा बहुधा बचपन का पुनरा पुनरागमन हुआ करता है। बूढ़ी काकी काकी में जिह्वा के स्वाद के सिवा और कोई चेष्टा शेष न थी और न अपने कष्टों की ओर आकर्षित कर, करने का रोने के अतिरिक्त कोई दूसरा सहारा ही था। समस्त इंद्रियाँ, नेत्र, हाथ और पैर जवाब दे चुके थे। पृथ्वी पर पड़ी रहती और घर वाले कोई बात उनकी इच्छा के प्रतिकूल करते, भोजन का समय टल जाता या उसका परिणाम पूर्ण न होता अथवा बाजार से कोई वस्तु आती और उन्हें न मिलती तो वे रोने लगती थी। उनका रोना सिसकना साधारण साधारण रोना न था, वे गला फाड़ फाड़ कर रोती थी। उनके पतिदेव को स्वर्ग सिधारे कालांतर हो चुका था। बेटे तरुण हो हो होकर चल बसे थे। अब एक भतीजी के सिवा और कोई न था। उसी भतीजी के नाम पर उन्होंने अपनी सारी संपत्ति लिख दी थी। भतीजी ने संपत्ति लिखते ही लिखते समय तो खूब लंबे लंबे वादे किए थे, परंतु वे सब वादे केवल कुली डिपो के दलालों के दिखाए हुए सब्ज सब्ज बाग थे। यद्यपि उस संपत्ति की वार्षिक आय केवल डेढ़ सौ रुपये से कम न थी, तथापि बूढ़ी काकी को पेट भर भोजन भी कठिन से कठिनाई से मिलता था। इस इसमें उनके भतीजे पंडित बुद्धिराम का अपराध था अथवा उनकी अंधा अर्धांगिनी श्रीमती रूपा का, इसका निर्णय करना सहज नहीं। बुद्धि बुद्धिराम स्वभाव के सज्जन थे, किंतु उसी समय तक जब तक कि उनके कोष पर कोई आँच न आए। रूपा स्वभाव की तीव्र थी सही, पर ईश्वर से डरती थी, अतः बूढ़ी काकी को उसकी तीव्रता उतनी न उतनी न खलती थी जितनी बुद्धिराम की भलमनसाहत। बुद्धि बुद्धिराम को कभी कभी अपने अत्याचार का खेद होता था। विचारते कि इसी संपत्ति के कारण मैं इस समय भला मानुस बना बैठा हूँ। यदि मौखिक आश्वासन और सूखी सहानुभूति से स्थिति में सुधार हो सकता तो उन्हें कदाचित कोई आपत्ति न होती, परंतु विशेष व्यय का भय उनकी सचेष्टा को दबाए रखता। यहाँ तक कि यदि द्वार पर कोई भला आदमी बैठा होता और बूढ़ी काकी उस समय अपना राग अलापने लगती तो वह आग हो जाते और घर में आकर उन्हें जोर से डांटते। लड़कों को बुढ़ों से स्वाभाविक विद्वेष होता ही है और फिर जब माता पिता का यह रंग देखते तो बूढ़ी काकी को और भी सताया जाता सताया करते।